नमस्कार मित्रों, जय सियाराम। मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल विराट ज्योतिष चिंतन में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, हम बात कर रहे हैं इन दिनों गुरु के सभी राशियों में फलों की। तो गुरु, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि ज्ञान, धर्म, सुख, भाग्य, संतान, धन, शिक्षा, विवाह आदि का कारक ग्रह होता है। गुरु कुंडली में यदि बली हैं तो निश्चित रूप से मान लें कि व्यक्ति का जीवन बड़ी खुशहाली से सुखपूर्वक गुजरता है। तो आइए जानते हैं आगे की राशियों के बारे में, और आज हम बात करेंगे कर्क राशि की। कर्क चतुर्थ भाव यानी सुख भाव की राशि है। ये भावनाओं, संवेदनाओं को नियंत्रित करती है। ये ज्ञानार्जन की राशि है और गुरु भी, जैसा मैंने बताया कि ज्ञान से संबंधित ग्रह होता है, ज्ञान का कारक होता है, तो इसलिए इस राशि में गुरु बहुत अच्छे फल प्रदान करता है। यह गुरु की उच्च राशि होती है। कर्क चर राशि है, जलीय है और चंद्रमा इसका स्वामी ग्रह होता है। गुरु और चंद्रमा में मित्रता है। जातक अपने बड़ों का और साधु संतों का, ब्राह्मणों का सम्मान करता है। वह धनी, सुखी, बुद्धिमान, सुयोग्य संतानों और पत्नी वाला होता है। धर्म की राह पर चलने वाला होता है। विद्वान, उत्तम स्वभाव वाला, प्रसिद्ध, दीर्घायु, सत्यवादी, सम्मानित, राजकृपा युक्त, उच्च पदासीन, सामाजिक कार्यों में योगदान देने वाला, विश्वासी, प्रगतिशील और शास्त्रों का ज्ञाता होता है। गुरु की प्लेसमेंट अगर अच्छी है और कोई कुप्रभाव नहीं है तो ये सभी गुण जातक में देखे जा सकते हैं। ये जातक हमेशा ज्ञान के पीछे भागते हैं। यदि चंद्रमा भी कुंडली में मजबूत स्थिति में है तो फिर और भी अच्छे शुभ परिणामों की प्राप्ति होगी। जातक मेधा शक्ति वाला, मजबूत स्मरण शक्ति का धनी, उच्च शिक्षित, कई विषयों में खासकर धर्म, दर्शन, अध्यात्म, ज्योतिष आदि प्राच्य विद्याओं में गहन रुचि रखने वाला होता है। उसकी विद्वता सम्मान होता है। वह विवेकशील और नैतिक चारित्रिक गुणों से संपन्न होता है। उसकी विचारधारा व्यापक होती है, संकुचित विचारधारा नहीं रखता वह। वह दूरदर्शी, आदर्शवादी, समाज की प्रचलित मान्यताओं को, न्याय व्यवस्था को मानने वाला, उनका सम्मान करने वाला होता है। उसमें विनम्रता, नैतिकता, सत्यनिष्ठा, धर्म परायणता, दयालुता, कर्तव्य परायणता आदि सभी अच्छे गुण देखने को मिलते हैं। वह बहुत अच्छा वक्ता होता है और जनता के बीच में लोकप्रिय भी होता है। योग प्राणायाम में भी उसकी बहुत रुचि होती है और इंद्रियों पर उसका बहुत अच्छा नियंत्रण होता है। प्रायः ये लोग विख्यात होते हैं। ये लोग जिन क्षेत्रों में ज़्यादा सफल होते हैं, उनमें से प्रमुख क्षेत्र हैं शिक्षण, प्रबंधन, ज्योतिष, धर्म और अध्यात्म का क्षेत्र, यानी साधु संन्यासी संन्यासी, प्रवचनकर्ता, आचार्य, पुजारी आदि के रूप में ये काम करते हैं। न्याय व्यवस्था, लेखन, पत्रकारिता का क्षेत्र, प्रशासनिक क्षेत्र और राजनीति का क्षेत्र इनके लिए बहुत अच्छा रहता है। उनमें ये सफलता भी प्राप्त करते हैं। और अब बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि सूर्य की राशि है, जो कि गुरु की मित्र राशि होती है। सिंह अग्नि तत्व स्थिर राशि होती है, पुरुष राशि होती है। यहाँ गुरु के अच्छे फल प्राप्त होंगे। जातक कमांडिंग स्वभाव का राजकृपा पाने वाला, उच्च पद प्रतिष्ठित, बलवान, साहसी, महत्वाकांक्षी, क्रोधी, अहंकारी, खुले दिमाग का उदार, कला साहित्य में रुचि लेने वाला, प्राकृतिक वातावरण पसंद करने वाला, धनी, शत्रु पर विजय प्राप्त करने वाला, विद्वान, प्रसिद्ध और नीति निपुण होता है। इस राशि में भी गुरु उच्च के समान ही फल देता है। बस कुंडली में सूर्य की प्लेसमेंट, उसकी स्थिति अच्छी होनी चाहिए और गुरु पर भी पाप प्रभाव न हो। इस राशि में गुरु जातक को गजब की नेतृत्व क्षमता भी प्रदान करता है। सिंह राजसी राशि है, इसलिए जातक को नाम और प्रसिद्धि प्राप्त होती है। जातक में उच्च पद प्राप्त होता है जातक को। प्रायः जातक कम आयु से ही उन्नति करता हुआ सफलता के शीर्ष बिंदु पर जा पहुँचता है। इनमें महत्वाकांक्षा थोड़ी अधिक होती है, दूसरों को डोमिनेट भी करते हैं ये लोग, लेकिन बड़े दूरदर्शी होते हैं, कर्तव्यनिष्ठ होते हैं, यशवान, सत्ता या शक्ति पाने की चाहत या लालसा बहुत रखते हैं। इनके मन में मान सम्मान की चाहत भी ज़्यादा होती है। स्वाभिमानी होते हैं, आत्मविश्वास भी बहुत प्रबल होता है। इनका व्यक्तित्व बहुत ही प्रभावशाली होता है। इसी कारण ये एक बड़े वर्ग पर अपना अधिकार और नियंत्रण आसानी से स्थापित कर सकते हैं। चूँकि ज्ञानवान होते हैं, कई विषयों पर अच्छी पकड़ होती है, इसलिए ये लोगों का सही मार्गदर्शन भी कर लेते हैं। वैसे धर्म अध्यात्म की तरफ झुकाव तो होता है इनका, लेकिन उससे भी ज़्यादा ये भौतिकवादी होते हैं, कर्मशील होते हैं। अपनी ताकत, अपनी शिक्षा और अपने ज्ञान का उपयोग खुद को आगे बढ़ाने में, अपने को समर्थ बनाने के लिए करते हैं।
भौतिकता को बढ़ाने में इसका उपयोग करते हैं। अपने मित्रों का बहुत ख्याल रखते हैं। इन्हें संतान सुख अच्छा मिलता है, दाम्पत्य जीवन भी प्रायः अच्छा होता है, परंतु इन्हें अपने अहंकार को नियंत्रित करके चलना चाहिए। प्रायः ये लोग किसी के अंडर में काम नहीं कर पाते और जिन क्षेत्रों में ये लोग ज़्यादातर सफल होते हैं तो उनमें राजनीति, प्रबंधन, किसी सरकारी विभाग में उच्च पद प्रतिष्ठित, वकालत में, न्याय व्यवस्था में जज आदि बनकर ये बड़े फेमस होते हैं। शिक्षण में कोई प्रोफेसर, लेक्चरर आदि बनकर, चिकित्सा के क्षेत्र में, बैंकिंग सेक्टर में प्रायः ये लोग बहुत सफल होते हैं और ये लोग स्वतंत्र रूप से अपना कोई कार्य या व्यवसाय करना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो मित्रों, इसी के साथ अब मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा। मिलेंगे अगले वीडियोस में और आगे की राशियों की हम बात करेंगे कि गुरु उन राशियों में कैसे फल करते हैं। तो आप सभी को जय सिया राम, नमस्कार।